स्वागत दोस्तों एक और नए वीडियो में। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि Jio ने 5G services launch कर दिया है। अप्रॉक्स ये 95 परसेंट एरियाज़ में ये 5G services launch हो चुके हैं। कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहां पे अभी तक 5G services launch नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों कुछ लोग अभी भी ऐसे हैं जो अभी 5G services का आनंद नहीं ले पा रहे हैं, 5G services वो एक्टिवेट नहीं कर पा रहे हैं। रीज़न उसका है कि उनको 5G services का सेटिंग्स नहीं पता है और जो 5G services के क्राइटेरिया है वो उनको नहीं पता है, जिसकी वजह से वो अपने हैंडसेट में, अपने स्मार्टफोन में, अपने Jio सिम पे, अपने Jio नंबर पे 5G services को इनेबल नहीं कर पा रहे हैं। तो आज का जो ये वीडियो बनाने का मोटिव मेरा यही है कि जो लोग इस 5G service का आनंद नहीं ले पा रहे हैं और जो Jio ने अपने 5G services का क्राइटेरिया यहाँ पे लागू किया है उसको वो नहीं एक्टिवेट कर पा रहे हैं अपने स्मार्टफोन में, तो मैं आपको आज इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कैसे आप अपने 5G services को अपने हैंडसेट में एक्टिवेट कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको आज ये बताने वाला हूँ कि कैसे आपको ये पता करना है कि आपके एरिया में 5G services हैं, आपका हैंडसेट 5G services के लिए अवेलेबल है कि नहीं अवेलेबल है, ये सब आपको इस एक वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने स्मार्टफोन में माई Jio ऐप इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपने पहले से इंस्टॉल कर रखा है उसको आप लेटेस्ट वर्जन पर अपडेट कर लेना है। अपडेट कर लेने के बाद आपको अपने माई Jio ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस रहेगा। उसके बाद आपको दोस्तों करना क्या है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। यहाँ के आपके डिटेल्स आ जाएंगे। यहाँ डिटेल्स आने के बाद आपका जो मोबाइल प्रीपेड नंबर है यहाँ पे शो कर जाएगा। उसके बाद आपको सिंपल इसी पे एरो का ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एरो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे की तरफ आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक मैसेज दिखेगा कंग्रेचुलेशंस का। सिंपल आपको करना क्या है कि वहाँ पे कंग्रेचुलेशन का मैसेज आ रहा है, वहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो 5G services के जो सेटिंग्स होते हैं, जो क्राइटेरिया होता है, यहाँ से वो अपना वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद ये ऑटोमेटिक सेटिंग्स को इनेबल करना स्टार्ट कर देगा। 5G service के लिए जो क्राइटेरिया Jio ने डिसाइड किया है, जिसमें आपको Jio welcome offer होना चाहिए, हैंडसेट 5G compatible होना चाहिए और handset software version latest version पर अपडेट होना चाहिए, हैंडसेट 5G setting आपका इनेबल होना चाहिए। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो चारों टिक हैं ये ग्रीन में है। अगर आपका कोई भी टिक ग्रीन नहीं हो रहा है तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है enjoy your Jio welcome offer, go to setting, mobile data, SIM voice data enable to 5G industry. आपको अपने सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल डाटा में जाना है, सिम के ऑप्शन पे जाना है, voice and data to enable 5G, आपका जो वॉइस एंड डाटा है उसको 5G में इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे एक्सप्लोर टू 5G पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका जो हैंडसेट है अगर वो 5G में सपोर्टेबल है तो यहाँ से आपको सिंपल उस पर सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सा आप हैंडसेट यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैं यहाँ पे अपना मॉडल नंबर यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक कंपेटेबिलिटी पे से क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक मैसेज मिल जाएगा, congratulations your device is Jio true 5G। तो इस तरह से आपका जो हैंडसेट है अगर वो 5G supportable है तो यहाँ पे आप क्लिक करके उसका जो डिटेल है वो आप यहाँ से जान सकते हैं कि आपका डिवाइस 5G supportable है कि नहीं है। तो इस तरह से आपको ये पता चल जाएगा कि आपका हैंडसेट 5G के लिए अवेलेबल है कि नहीं अवेलेबल है। अगला जो ऑप्शन आता है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि जहाँ पे ऐसे भी कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे 5G services available नहीं है, वो आपको यहाँ से अगर चेक करना है तो आप यहाँ पे देखेंगे कि क्विक लिंक्स का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप जाके वो डिटेल चेक कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ से ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे जियो ट्रू 5G का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, check 5G readiness, 5G coverage check, 5G device check. आपको सिंपल 5G devices आप यहाँ से चेक कर सकते हैं क्लिक करके, अपना मॉडल नंबर, अपना हैंडसेट नंबर यहाँ पे इंटर करके। अगर आप 5G नेटवर्क आप चेक करना चाहते हैं कि आपके एरिया में 5G network है, सिंपल यहाँ से करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे 5G coverage check का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको सिंपल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स मांगे, जैसे आपका स्टेट क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका एरिया क्या है, वो आपको यहाँ पे मेंशन करके आपको यहाँ से आपको चेक कर लेना है कि क्या आपके एरिया में 5G services available हैं कि नहीं अवेलेबल हैं। आपका दो ऑप्शन यहाँ से कंप्लीट हो जाता है, 5G device आपको चेक कर लेना है, आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है ये चेक कर लेना है, और चेक 5G readiness का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको यहाँ पे जो डिटेल आपको मैंने पहले बताया है वो डिटेल आपको यहाँ से चेक कर लेना है। अगर आप iOS user हैं तो मैं आपको यहाँ पे सेटिंग इनेबल करके आपको दिखा दे रहा हूँ कि यहाँ पे आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको मोबाइल सर्विसेज में जाना है। जिस जियो सिम से आपको इंटरनेट आपको यूज करना है उस पर सिंपल आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉइस एंड डाटा का ऑप्शन आ रहा है। सिंपल आपको वॉइस एंड डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, 5G auto, 5G on और LTE। आपको सिंपल क्या करना है, 5G auto के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। 5G auto के ऑप्शन पे इसलिए क्लिक करना है क्योंकि जैसे ही आप 5G auto के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अगर आप 5G network में जाते हैं तो आपका वो ऑटोमेटिकली 5G network आपका स्टार्ट हो जाएगा, इनेबल हो जाएगा। और आप जैसे ही 5G network के बाहर जाते हैं आपका वहाँ से 4G network enable हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप अपने जियो नंबर पे 5G services को इनेबल कर सकते हैं और साथ ही साथ आप पता कर सकते हैं अगर आपके हैंडसेट में 5G services नहीं अवेलेबल हैं तो यहाँ से आपको वो डिटेल मिल जाएगा कि किस तरह से आप अपने 5G services को यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में 5G internet available है तो वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जो भी स्टेप्स मैंने आपको बताया सिर्फ आपको उसी को फॉलो करना है और आप आसानी से 5G services को अपने हैंडसेट में इनेबल कर सकते हैं।
तो साथ ही साथ दोस्तों आपको मैं यहाँ पे एक और जानकारी देना चाहता हूँ कि अगर आप 5G services का आनंद लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ से मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, उसको आपको फॉलो करना है। वो ट्रिक है कि अगर आप जो रिचार्ज कराते हैं, अगर आप 199 का रिचार्ज कराते हैं, 179 का रिचार्ज कराते हैं, 189 का रिचार्ज कराते हैं और आपका हैंडसेट 5G सपोर्टेबल है, साथ ही साथ आप 5G services के एरिया में भी अवेलेबल हैं और आप रिचार्ज जो करा रहे हैं 179, 181 और 199 का रिचार्ज कर रहे हैं और आप अपने Jio नंबर पे 5G services को नहीं यूज कर पा रहे हैं, तो उसका मेन रीज़न है कि जो रिचार्ज आप करा रहे हैं उस रिचार्ज को आपको 239 और 239 एबव का रिचार्ज आपको कराना है। दो सौ उनतालीस या दो सौ उनतालीस के ऊपर का जो भी रिचार्ज है अगर आपको कराते हैं तो आपके भी हैंडसेट में 5G services enable हो जाएगा। अगर आप इससे नी-, दो सौ उनतालीस के नीचे का रिचार्ज कराते हैं तो आप 5G services का आनंद नहीं ले पाएंगे। ये आपको ज़रूर अपने माइंड मेकअप कर लेना है कि आपको जो रिचार्ज कराना है दो सौ उनतालीस या दो सौ उनतालीस के ऊपर का ही कराना है, तभी आप 5G services का आनंद ले पाएंगे।